अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं first year chemistry chapter number eight chemical equilibrium. Topic है हमारा reversible and irreversible reactions. Video start करने से पहले स्टूडेंट्स, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर लें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Reversible and irreversible reaction. सबसे पहले स्टूडेंट्स हम डिस्कस करेंगे reversible reactions. Reversible reactions ऐसे chemical reactions होते हैं जो कि बोथ डायरेक्शन में मूव करते हैं, जो फॉरवर्ड डायरेक्शन में भी मूव करते हैं as well as reverse direction में भी मूव करते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? Reversible reactions बोलते हैं। लेकिन इसमें जो अप्लाइड कंडीशंस हैं, जो कि हमारे पास प्रेशर है, टेम्परेचर है या कैटलिस्ट है, वो हमने क्या रखनी है, वो कांस्टेंट रखनी है, उसको चेंज नहीं करना। तो इसकी डेफिनेशन देखते हैं। A chemical reaction proceed in both direction at a given condition is called reversible reaction. और वो गिवन कंडीशन हमारे पास क्या है, वो हमारे पास टेम्परेचर हो सकता है, वो प्रेशर हो सकता है या वो कैटलिस्ट हो सकता है। ये हमने क्या रखनी है, ये गिवन कंडीशन हमने कांस्टेंट रखनी है। तो ऐसा chemical reaction जो कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में भी मूव कर सकता है और रिवर्स डायरेक्शन में भी मूव कर सकता है, लेकिन उसकी कंडीशन को हम क्या रखें, उसको कांस्टेंट रखें, तो ऐसे chemical reaction को हम क्या बोलते हैं, reversible chemical reactions बोलते हैं। हम एग्जाम्पल है हमारे पास कि हैबर प्रोसेस में हम हमारे पास नाइट्रोजन और हाइड्रोजन आपस में मिलके हमारे पास क्या बनाती हैं, अमोनिया बनाती हैं। ये हमारे पास क्या है, ये reversible reaction है। Reversible reaction को हम डबल हेडेड एरो से शो करते हैं कि ये हमारे पास ये फॉरवर्ड रिएक्शन है और ये हमारे पास क्या है, ये बैकवर्ड डायरेक्शन है या बैकवर्ड रिएक्शन है। इसके लिए जो कंडीशन है वो हमारे पास क्या है, 450 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, आयरन यहाँ पे एज अ कैटलिस्ट है, हाई प्रेशर यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या बनती है, ये दोनों गैसेस मिलके हमारे पास अमोनिया तैयार करती हैं। लेकिन ये अमोनिया दोबारा आपस में क्या बनाती है, ये दोबारा हमारे पास नाइट्रोजन और हाइड्रोजन बना देती है। ये हमारे पास क्या है, फॉरवर्ड डायरेक्शन, और ये हमारे पास क्या है, रिवर्स डायरेक्शन। तो ऐसे chemical reaction जो फॉरवर्ड डायरेक्शन में भी मूव करता है और रिवर्स डायरेक्शन में भी मूव करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम reversible reactions बोलते हैं। अब इसमें जो हमारे पास मेन एम है, जो reversible reaction का मेन टारगेट है, वो क्या होता है, वो इक्विलिब्रियम अटेन करना होता है कि rate of forward reaction is equal to rate of reverse reaction. तो उसको हम क्या बोलते हैं, इक्विलिब्रियम। कि जितने रेट हमारे पास नाइट्रोजन और हाइड्रोजन आपस में मिलके ये अमोनिया बना रही है, उसी रेट से अमोनिया दोबारा क्या बना रही है, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन गैस बना रही है। तो जब दोनों में इक्विलिब्रियम अटेन हो जाएगा, दोनों में हमारे पास कॉन्स्टेंट वैल्यू या कॉन्स्टेंट कंसनट्रेशन आ जाएगी, तो उसको हम क्या बोलते हैं, इक्विलिब्रियम। तो इस अल्टीमेट गोल जो है इसका क्या होता है reversible reaction का, टू अचीव इक्विलिब्रियम, कि ये इक्विलिब्रियम हमारे पास हासिल करने में मदद देते हैं।
अब ये जो reversible reactions हैं इनको हम क्या करते हैं, ये हम क्लोज्ड वेसल में हासिल करते हैं। क्लोज कंटेनर होना चाहिए इसके लिए। हमारे पास कंडीशन क्या है कि जिस बर्तन में या जिस कंटेनर में ये chemical reaction take place हो रहा है वो क्या होना चाहिए, वो हमारे पास क्लोज्ड कंटेनर होना चाहिए। वो क्या होना चाहिए, क्लोज कंटेनर होना चाहिए। और इसको हम डिनोट किससे शो करते हैं, वो हम डबल हेडेड एरो से शो करते हैं। किससे शो करते हैं, डबल हेडेड एरो से। ये था स्टूडेंट्स हमारे पास reversible reaction जो कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में भी मूव कर सकता है और क्या है, रिवर्स डायरेक्शन में भी मूव कर सकता है। इसको हम क्या बोलते हैं, reversible reaction बोलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है, इसके ऑपोजिट है irreversible reaction, कि ये हमारे पास क्या है, ये सिंगल डायरेक्शन में मूव करता है। कि सिंगल डायरेक्शन में कैसे, a chemical reaction proceed in one direction only at a given condition. कि गिवन कंडीशन में हम क्या है, ये ये सिंगल डायरेक्शन में मूव करता है, इसको हम क्या बोलते हैं, irreversible reaction. ये डबल डायरेक्शन नहीं मूव करता बल्कि ये क्या है, सिंगल डायरेक्शन में मूव करता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, irreversible reaction. इसकी एग्जांपल हमारे पास क्या है कि सोडियम जब वाटर के साथ रिएक्ट करती है तो हमारे पास क्या बनाती है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाती है और साथ हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करती है। अब ये दोनों जो products हैं ये दोबारा रिएक्ट करके हमारे पास रिएक्टेंट नहीं बनाते, तो ये क्या है, ये सिंगल डायरेक्शन है। सेम इसी तरह दूसरी एग्जांपल है कि हाइड्रोजन और हमारे पास हाफ मोल oxygen का ये जब रिएक्ट करते हैं तो ये क्या बनाते हैं, हमारे पास वाटर बनाते हैं। किसकी मौजूदगी में, ये हमारे पास इलेक्ट्रिक स्पार्क की मौजूदगी में ये हमारे पास प्रोडक्ट बनती है। लेकिन ये प्रोडक्ट अगर हम कंडीशन कांस्टेंट रखें, सेम कंडीशन अप्लाई करें, तो ये दोबारा प्रोडक्ट जो है ये रिएक्टेंट में कन्वर्ट नहीं होती। इसको हम क्या बोलते हैं, irreversible reaction. लेकिन अगर हम यहाँ पे क्या है, कंडीशन चेंज करें कि इलेक्ट्रिक स्पार्क की जगह हम यहाँ पे क्या करें, 1500 सेंटीग्रेड टेम्परेचर इसको प्रोवाइड करें, इसको इतनी हीट प्रोवाइड करें 1500 सेंटीग्रेड, तो ये क्या है, ये वाटर दोबारा प्रोडक्ट किस में कन्वर्ट हो जाती है, अपने रिस्पेक्टिव रिएक्टेंट में कन्वर्ट हो जाती है, हाइड्रोजन में और oxygen में कन्वर्ट हो जाती है। अब हमने यहाँ पे क्या किया है, यहाँ पे स्टूडेंट्स हमने इसकी कंडीशन चेंज की है। कंडीशन चेंज करने से ये क्या है, ये reversible प्रोसेस हो गया है। लेकिन अगर हम यहाँ पे कंडीशन चेंज ना करें, हम कंडीशन जो है वो कांस्टेंट रखें, तो ये हमारे पास ये प्रोडक्ट दोबारा मिलके रिएक्टेंट नहीं बनाती। तो ऐसे chemical reaction जो सिंगल डायरेक्शन में मूव करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, irreversible reaction बोलते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास इसके नतीजे में हम कोई इक्विलिब्रियम अटेन नहीं करते, कि no sign of equilibrium state, कि यहाँ पे जो जितना के सारा के सारा रिएक्टेंट वो मिलके क्या बना रहे हैं, वो प्रोडक्ट बना रहे हैं, प्रोडक्ट दोबारा हमारे पास क्या है, रिएक्टेंट नहीं बना रहे, तो इसको हम क्या बोलते हैं कि हमारे पास इक्विलिब्रियम अटेन हासिल नहीं होगा। जबकि ये हमारे पास इसकी जो कंडीशन है वो हमारे पास क्या है ये क्लोज कंटेनर में भी हासिल हो सकता है और क्या है, ये ओपन वेसल में या ओपन कंटेनर में भी हम ये प्रोसीड कर सकते हैं। ये chemical reaction जो irreversible reaction है ये दोनों बर्तन में हो सकता है, ये खुले बर्तन में भी हो सकता है और क्या है, बंद बर्तन में, क्लोज बर्तन में भी ये हमारे पास हो सकता है। और इसके लिए जो हम एरो का साइन यूज़ करते हैं वो क्या है, सिंगल हेडेड एरो, कि इसके लिए हम सिंगल हेडेड एरो का साइन यूज़ करते हैं। ये था हमारे पास स्टूडेंट्स irreversible reaction जो कि क्या है, सिंगल डायरेक्शन में मूव करता है, ये reversible reaction के ऑपोजिट हमारे पास है। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे टर्म यूज़ किया हमने chemical equilibrium या इक्विलिब्रियम स्टेट। तो इसको हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं कि chemical equilibrium हमारे पास क्या है, a state in reversible reaction, कि हमारे पास ये कब होती है, ये reversible reaction में एक स्टेट है, एक पोजीशन है at which rate of forward reaction is equal to rate of reverse reaction, कि ये reversible reaction है हमारे पास जिसमें क्या है, रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन, ये हमारे पास क्या है, इसको हम बोलते हैं रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन, और ये हमारे पास क्या हो जाएगा, रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन। जब हमारे पास reversible reaction में ये रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन और रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं, ये हमारे पास इक्विलिब्रियम अटेन हो जाता है। Chemical equilibrium की अब हमारे पास एक एग्जांपल है कि ये हमारे पास एक reversible reaction है। ये क्या है, reversible reaction, double headed arrow है। इसमें दो हमारे पास रिएक्टेंट हैं ए और बी। ये ब्रैकेट शो करती है हमारे पास, ये कंसंट्रेशन को शो करती है। ये ब्रैकेट जो स्क्वायर ब्रैकेट है ये किसको शो करती है, ये कंसंट्रेशन, ए की कंसंट्रेशन और ये बी की कंसंट्रेशन। इसी तरह ये दोनों आपस में रिएक्ट करके ये हमारे पास क्या बनाती हैं, प्रोडक्ट, जिसको हम क्या बोलते हैं, सी एंड डी। ये ब्रैकेट क्या हो जाएगी, ये सी की कंसंट्रेशन एंड ये क्या हो जाएगी, ये डी की कंसंट्रेशन। अब हमारे पास chemical equilibrium कब होगा कि ये reversible reaction है, इस reversible reaction में एक पोजीशन हमारे पास आएगी, एक स्टेट ऐसी आएगी जब हमारे पास क्या है, ये रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन, ये forward direction is equal to rate of reverse reaction, कि जब ये फॉरवर्ड डायरेक्शन का रेट और रिवर्स डायरेक्शन का हमारे पास रेट ये दोनों के इक्वल हो जाएगा तो इसको हम क्या बोलते हैं, chemical equilibrium. एक ग्राफ की मदद से इसको हम अंडरस्टैंड करते हैं कि ये हमारे पास एक ग्राफ है जिसमें एक्स एक्सिस पे हमारे पास क्या है, टाइम, टाइम का यूनिट क्या है हमारे पास, सेकंड, और यहाँ पे हमारे पास वाई एक्सिस के अलोंग क्या है, कंसंट्रेशन है कि कोई, उसका यूनिट क्या है, मोल पर डेसीमीटर क्यूब, मोल पर डेसीमीटर क्यूब। अब हमारे पास क्या होता है कि ये दो रिएक्टेंट हैं। अब चूंकि इनिशियल पॉइंट पे ए और बी हमारे पास रिएक्टेंट है, इनकी कंसंट्रेशन क्या हो रही है, इनकी कंसंट्रेशन कम हो रही है। तो इनकी कंसंट्रेशन कम होने की वजह से हम क्या है कि क्योंकि यहाँ पे रैपिड डिक्रीज हो रही है, इनकी कंसंट्रेशन रैपिड बहुत फास्ट इनमें कमी आ रही है, तो ये क्या है हम ऊपर से नीचे ले रहे हैं कि कंसंट्रेशन इनकी क्या हो रही है, कम हो रही है, डिक्रीज हो रही है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये क्या हो रही है, कांस्टेंट। अब यहाँ पे हमारे पास जो प्रोडक्ट है सी एंड डी की कंसंट्रेशन, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास एक ग्राफ है जिसमें इनिशियल पॉइंट पे जब टाइम हमारे पास जीरो था तो प्रोडक्ट हमारे पास क्या थी, ज़ीरो, कि सी और डी की कंसंट्रेशन जब टाइम ज़ीरो था तो हमारे पास क्या थी, वो ज़ीरो। अब जब चूंकि थोड़ा सा हमने इसको टाइम दिया है तो रिएक्शन क्या हुआ है, स्टार्ट हुआ है। ए और बी में आपस में मिलके क्या बनाने स्टार्ट कर दिया हमारे पास, ये प्रोडक्ट बनाना कर दिए हैं। तो आस्ता आस्ता ये प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन क्या हो रही होगी, ये इंक्रीज कर रही है। ये वाई एक्सिस के अलोंग क्या है, कंसंट्रेशन। तो ये हमारे पास जो रेड कलर का है ये बार मार्कर, ये क्या इंडिकेट कर रहा है, ये प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन ये आस्ता आस्ता इंक्रीज करेगी। लेकिन एक पॉइंट हमारे पास आएगा जब यहाँ पे पॉइंट, इस पॉइंट पे ये दोनों की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी, कि रेट ऑफ फॉरवर्ड डायरेक्शन और रेट ऑफ रिवर्स डायरेक्शन यहाँ पे हमारे पास ये क्या होगी, कांस्टेंट होगी। तो इस पोजीशन के हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं कि chemical equilibrium हमारे पास अटेन हो गया है। क्या होता है कि यहाँ पे इस पोजीशन पे हमारे पास chemical equilibrium अटेन हो गया। हमारे पास दो पॉइंट हैं कि chemical reaction जो है इक्विलिब्रियम पोजीशन पे स्टॉप हो जाता है। क्या हो जाता है, स्टॉप हो जाता है। जब इक्विलिब्रियम हासिल हो जाता है तो chemical reaction क्या हो जाता है, स्टॉप हो जाता है। All reaction stop at equilibrium. इसमें सेकंड हमारे पास पॉइंट क्या है कि इन रियलिटी के रियल में हमारे पास ये chemical reaction स्टॉप नहीं होता, बल्कि ये क्या होता है, ये कंटिन्यूअसली चल रहा होता है। लेकिन क्या होता है, रेट ऑफ फॉरवर्ड डायरेक्शन हमारे पास इक्वल हो जाता है रेट ऑफ रिवर्स डायरेक्शन के। ये हमने पहले भी कहा था कि rate of forward direction is equal to rate of reverse direction. तो हमें वो क्या लगता है कि हमारे पास कि रिएक्शन स्टॉप हो गया है, एक्चुअली वो रिएक्शन स्टॉप नहीं हो रहा था, बल्कि क्या होता है कि फॉरवर्ड डायरेक्शन की जो स्पीड है, जो रेट है, वो किसके इक्वल हो जाता है, वो रिवर्स डायरेक्शन की स्पीड के इक्वल हो जाता है। कि जितना ए और बी आपस में मिलकर प्रोडक्ट बनाएंगे सी एंड डी, उतना ही सी एंड डी प्रोडक्ट दोबारा मिलके ये क्या बना देंगे, ये हमारे पास ए एंड बी रिएक्टेंट बना देते हैं। तो इस पोजीशन को हम क्या बोलते हैं, chemical equilibrium. सेकंड पॉइंट है, in reality reaction does not stop but rate of forward direction, कि rate of forward reaction is equal to rate of reverse direction, rate of reverse reaction के इक्वल हो जाता है। इसको हम क्या बोलते हैं, ये हमारे पास dynamic equilibrium होता है। ये dynamic equilibrium कब हासिल होता है, जब हमारे पास reversible reaction में हमारे पास rate of forward direction is equal to rate of reverse direction हो जाता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, chemical equilibrium बोलते हैं। अब इसमें हमारे पास chemical equilibrium की हमारे पास करैक्टरिस्टिक्स हैं, वो करैक्टरिस्टिक्स क्या हैं कि concentration of product and reactant become constant, कि जब हमारे पास दोनों का रेट कांस्टेंट हो जाएगा, दोनों का रेट बराबर हो जाता है, इक्वल हो जाता है, तो हम क्या बोलते हैं कि कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट और रिएक्टेंट की जो है वो कंसंट्रेशन वो क्या हो जाती है, वो कांस्टेंट हो जाती है। कि जितना रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहे हैं उतना ही प्रोडक्ट दोबारा हमारे पास किस में कन्वर्ट हो रहे हैं, रिएक्टेंट में कन्वर्ट हो रहे होते हैं। लेकिन ये सब कब हो रहा होता है, जब हम जो अप्लाइड कंडीशन है, जो कि हमने reversible reaction में पढ़ा है, जो कि टेम्परेचर है, प्रेशर है या कैटलिस्ट है, वो हम क्या रखें, कांस्टेंट। लेकिन अगर हम इसमें चेंज लाएंगे आएंगे कि जो अप्लाइड कंडीशन है उसमें हम अगर चेंज अप्लाई करते हैं तो हमारे पास वो chemical equilibrium भी क्या हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। Any change in pressure, volume and temperature disturb the equilibrium. के अप्लाइड कंडीशन जो हमारे पास है वो क्या रखनी चाहिए, कांस्टेंट। लेकिन अगर उसमें कोई चेंज आती है तो इक्विलिब्रियम में भी हमारे पास रिजल्ट क्या हो जाता है, उसमें भी चेंज आती है। अब हमारे पास जो कैटालिस्ट होता है उसका फंक्शन क्या होता है कि कैटालिस्ट हमारे पास actually rate of forward direction को और रेट ऑफ रिवर्स डायरेक्शन को दोनों का क्या कर देते हैं, स्पीड अप कर देते हैं, लेकिन इक्विलिब्रियम पे ये कोई इफेक्ट नहीं करते। Catalyst does not disturb equilibrium, कि catalyst does not disturb equilibrium but helps to achieve equilibrium earlier, कि इससे ये chemical reaction को या chemical equilibrium को डिस्टर्ब नहीं करते। अगर ये रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन को इंक्रीज कर रहे हैं उतना ही रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन को भी इंक्रीज करते हैं। इससे हमें क्या होता है कि chemical equilibrium हम जल्दी अटेन कर लेते हैं, हमें chemical equilibrium जल्दी अचीव हो जाता है। लेकिन chemical equilibrium पे ये कोई इफेक्ट नहीं करते, बल्कि ये क्या करते हैं कि हमें जो chemical equilibrium है वो जल्दी अचीव हो जाता है, लेकिन उसकी पोजीशन को ये डिस्टर्ब नहीं करते कि जितना ये फॉरवर्ड रिएक्शन को इंक्रीज करेंगे उतना ही क्या करते हैं, रिवर्स रिएक्शन को भी इंक्रीज करते हैं। अब हमारे पास क्या है, equilibrium state is a dynamic state, कि इक्विलिब्रियम हमारे पास जो स्टेट होती है वो क्या होती है, डायनामिक स्टेट होती है। डायनामिक स्टेट हमारे पास क्या होती है कि जितना हमारे पास रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन होता है उतना ही हमारे पास रेट ऑफ रिवर्स रिएक्शन के इक्वल होता है। इसको हम क्या बोलते हैं, डायनामिक स्टेट या dynamic equilibrium. ये था स्टूडेंट्स हमारे पास कि सारा reversible और irreversible reaction क्या होते हैं। इसमें हमने इफेक्ट पढ़ा कि chemical equilibrium वो क्या होता है और dynamic equilibrium क्या होता है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो इसको बाकी लोगों से ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।